C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय-8, Dashamlav, पृष्ठ 128। 8.4 Dashamlavon ki Tulna. क्या आप बता सकते हैं कि कौन सी संख्या बड़ी है, 0.07 या 0.1? पृष्ठ 189। दो समान आकार के वर्गाकार कागज लीजिए, उन्हें 100 बराबर भागों में बांटिए। 0.07 बराबर 7/100 दर्शाने के लिए हमें 100 में से 7 भाग छायांकित करने होंगे। अब 0.1 बराबर 1/10 बराबर 10/100, अतः 0.1 को दर्शाने के लिए 100 में से 10 भाग छायांकित करने होंगे। 0.07 बराबर 7/100, 0.1 बराबर 1/10 बराबर 10/100। इस प्रकार 0.1 0.07 से बड़ी है। आइए अब 32.55 और 32.5 की तुलना करें। इस स्थिति में हम पहले पूर्ण भाग की तुलना करते हैं। हम यह देखते हैं कि दोनों संख्याओं का पूर्ण भाग 32 है, अर्थात समान है। यद्यपि हम जानते हैं कि ये दो संख्याएँ समान नहीं हैं, इसलिए अब हम इनके Dashansh भागों की तुलना करते हैं। हम पाते हैं कि 32.55 और 32.5 के Dashansh भाग भी समान हैं। अब हम इनके Shatansh भाग की तुलना करते हैं। हम पाते हैं 32.55 बराबर 32 जमा 5/10 जमा 5/100 और 32.5 बराबर 32 जमा 5/10 जमा 0/100। इसलिए 32.55 32.5 से बड़ी है, क्योंकि 32.55 के Shatansh स्थान का अंक 32.5 के Shatansh स्थान के अंक से बड़ा है। उदाहरण 11। कौन सी संख्या बड़ी है? ए 1 या 0.99, बी 1.09 या 1.093। हल ए 1 बराबर 1 जमा 0/10 जमा 0/100, 0.99 बराबर 0 जमा 9/10 जमा 9/100। संख्या 1 का पूर्ण भाग 1 0.99 के पूर्ण भाग 0 से बड़ा है, अतः 1 0.99 से बड़ी है।
बी एक दशमलव शून्य नौ बराबर एक जमा शून्य बटा दस जमा नौ बटा सौ जमा शून्य बटा हजार। एक दशमलव शून्य नौ तीन बराबर एक जमा शून्य बटा दस जमा नौ बटा सौ जमा तीन बटा हजार। दोनों संख्याओं के Shatansh स्थान तक के सभी अंक समान हैं, परंतु एक दशमलव शून्य नौ तीन के हजारवें स्थान का अंक एक दशमलव शून्य नौ के अंक से बड़ा है, अतः एक दशमलव शून्य नौ तीन एक दशमलव शून्य नौ से बड़ी है। पृष्ठ एक सौ नब्बे। प्रश्नावली आठ दशमलव तीन। एक, कौन सी बड़ी है? कारण भी लिखिए। ए, शून्य दशमलव तीन या शून्य दशमलव चार। बी, शून्य दशमलव शून्य सात या शून्य दशमलव शून्य दो। सी, तीन या शून्य दशमलव आठ। डी, शून्य दशमलव पाँच या शून्य दशमलव शून्य पाँच। ई, एक दशमलव दो तीन या एक दशमलव दो। एफ, शून्य दशमलव शून्य नौ नौ या शून्य दशमलव एक नौ। जी, एक दशमलव पाँच या एक दशमलव पाँच शून्य। एच, एक दशमलव चार तीन एक या एक दशमलव चार नौ शून्य। आई, तीन दशमलव तीन या तीन दशमलव तीन शून्य शून्य। जे, पाँच दशमलव छः चार या पाँच दशमलव छः शून्य तीन। के, पाँच ऐसे ही उदाहरण लिखकर उनमें से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। आठ दशमलव पाँच दशमलवों का प्रयोग। आठ दशमलव पाँच दशमलव एक धन। हम जानते हैं कि सौ पैसे बराबर एक रुपया, अतः एक पैसा बराबर एक बटा सौ रुपये बराबर शून्य दशमलव शून्य एक रुपया। इस प्रकार पैंसठ पैसे बराबर पैंसठ बटा सौ रुपये बराबर शून्य दशमलव छह पाँच रुपया और पाँच पैसे बराबर पाँच बटा सौ रुपया बराबर शून्य दशमलव शून्य पाँच रुपया। एक सौ पाँच पैसे कितने होंगे? यह एक रुपया पाँच पैसा होगा बराबर एक दशमलव शून्य पाँच रुपये। प्रयास कीजिए। एक, दो रुपये पाँच पैसे और दो रुपये पचास पैसों को दशमलव में लिखिए। दो, बीस रुपये सात पैसे और इक्कीस रुपये पिछहत्तर पैसों को दशमलव में लिखिए। आठ दशमलव पाँच दशमलव दो Lambai. महेश अपनी मेज की ऊपरी सतह को मीटर में मापना चाहता है। उसके पास पचास सेंटीमीटर वाला फीता है। उसने पाया कि मेज की ऊपरी सतह की लंबाई एक सौ छप्पन सेंटीमीटर थी। इसकी लंबाई मीटर में कितनी होगी?
एक सेंटीमीटर बराबर एक बटा सौ मीटर या शून्य दशमलव शून्य एक मीटर, अतः छप्पन सेंटीमीटर बराबर छप्पन बटा सौ मीटर बराबर शून्य दशमलव पाँच छह मीटर। इस प्रकार मेज की ऊपरी सतह की Lambai एक सौ छप्पन सेंटीमीटर बराबर सौ सेंटीमीटर जमा छप्पन सेंटीमीटर बराबर एक मीटर जमा छप्पन बटा सौ मीटर बराबर एक दशमलव पाँच छह मीटर। पृष्ठ एक सौ इक्यानवे। महेश इस Lambai को चित्र द्वारा दर्शाना चाहता है। उसने समान आकार के वर्गाकार कागजों को सौ बराबर भागों में बांटा और प्रत्येक छोटे वर्ग को एक सेंटीमीटर माना। यहाँ दो चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र 100 सेंटीमीटर दिखाता है, दूसरा चित्र छप्पन सेंटीमीटर। प्रयास कीजिए। एक, क्या चार मिलीमीटर को दशमलव का प्रयोग कर सेंटीमीटर में लिख सकते हैं? दो, सात सेंटीमीटर पाँच मिलीमीटर को दशमलव का प्रयोग कर सेंटीमीटर में कैसे लिखेंगे? तीन, क्या अब आप बावन मीटर को दशमलव का प्रयोग करके किलोमीटर में लिख सकते हैं? दशमलव का प्रयोग कर 340 मीटर को किलोमीटर में कैसे लिखेंगे? 2008 मीटर को किलोमीटर में कैसे लिखेंगे? आठ दशमलव पाँच दशमलव तीन, वज़न या भार। नंदू ने 500 ग्राम आलू 250 ग्राम शिमला मिर्च 700 ग्राम प्याज 500 ग्राम टमाटर 100 ग्राम अदरक और 300 ग्राम मूली खरीदी। सब्जियों का कुल वज़न कितना है? आइए सभी सब्जियों के वज़न को जोड़ें। 500 ग्राम जमा 250 ग्राम जमा 700 ग्राम जमा 500 ग्राम जमा 100 ग्राम जमा 300 ग्राम बराबर 2350 ग्राम। हम जानते हैं कि 1000 ग्राम बराबर एक किलोग्राम, अतः एक ग्राम बराबर एक बटा हज़ार किलोग्राम बराबर शून्य दशमलव शून्य शून्य एक किलोग्राम। इस प्रकार 2350 ग्राम बराबर 2000 ग्राम जमा 350 ग्राम बराबर 2000 बटा एक हज़ार किलोग्राम जमा 350 जमा 1000 किलोग्राम बराबर दो किलोग्राम जमा शून्य दशमलव तीन पाँच शून्य किलोग्राम, क्योंकि एक बटा एक हज़ार किलोग्राम बराबर शून्य दशमलव शून्य शून्य एक किलोग्राम बराबर दो दशमलव तीन पाँच शून्य किलोग्राम, अर्थात दो हज़ार तीन सौ पचास ग्राम बराबर दो किलोग्राम तीन सौ पचास ग्राम बराबर दो दशमलव तीन पाँच शून्य किलोग्राम। अतः थैले में कुल दो दशमलव तीन पाँच शून्य किलोग्राम सब्ज़ी थी।
प्रयास कीजिए। एक, क्या आप चार सौ छप्पन ग्राम को Dashamlav का प्रयोग कर किलोग्राम में लिख सकते हैं? दो, दो किलोग्राम नौ ग्राम को Dashamlav का प्रयोग कर किलोग्राम में कैसे लिख सकते हैं? प्रश्नावली आठ दशमलव चार। एक, Dashamlav का प्रयोग कर रुपयों में बदलिए। ए पाँच पैसे, बी पिछहत्तर पैसे, सी बीस पैसे, डी पचास रुपये नब्बे पैसे, ई सात सौ पच्चीस पैसे। पृष्ठ एक सौ बानवे। दो, Dashamlav का प्रयोग कर मीटर में व्यक्त करिए। ए पंद्रह सेंटीमीटर, बी छह सेंटीमीटर, सी दो मीटर पैंतालीस सेंटीमीटर, डी नौ मीटर सात सेंटीमीटर, ई चार सौ उन्नीस सेंटीमीटर। तीन, Dashamlav का प्रयोग कर सेंटीमीटर में करिए। ए पाँच मिलीमीटर, बी साठ मिलीमीटर, सी एक सौ चौंसठ मिलीमीटर, डी नौ सेंटीमीटर आठ मिलीमीटर, ई तिरानवे मिलीमीटर। चार, Dashamlav का प्रयोग कर किलोमीटर में लिखिए। ए आठ मीटर, बी अट्ठासी मीटर, सी आठ हजार आठ सौ अट्ठासी मीटर, डी सत्तर किलोमीटर पाँच मीटर। पाँच, Dashamlav का प्रयोग कर किलोग्राम में लिखिए। ए दो ग्राम, बी सौ ग्राम, सी तीन हजार सात सौ पचास ग्राम, डी पाँच किलोग्राम आठ ग्राम, ई छब्बीस किलोग्राम पचास ग्राम। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.